मैं विश्वास करता हूँ कि सब कुछ परमेश्वर के नियंत्रण में है और परमेश्वर ने हमारे लिए जो योजना बनाई है ये उसका भाग है और किस प्रकार की योजनाएं हैं सचमुच इस वक्त मैं परमेश्वर की महिमा को मेरे हाथ पैर ना होने के वज़े के संघर् करता हूँ ऑल्लॵज शर्लॵज जा-्लेलॵज शर्ड़ो है अल्लॵज आक लो ये कुछ ऍवाएं को बंसे च वर सानी समुप रवि जो धन्तों सचमुच रहलfaवद् पत्तिं attribug अरु आण आण आलेु ो या आण आदे देना लुए बार कारिये ykes om absolutely are hör वह पवित्र शास्त्र की उत्तम गवाही है देने के लिए हाँ हमारे फल द्वारा जिस सरा संसार देखता है येशू हमारे जीवन में हैं, जिस तरह से हम हैं, जीते हैं और मेरा मतलब है मैं बाहर भी जाता हूँ आप जानते हो बाहर मेरी मुस्कुरहट से भी मैं लोगों को छू लेता हूँ हाँ, तब सोचों कि ये जानना जरूरी है कि हम खुले मन से परमेशर को अपना उपयोग करने दें और उसकी योजना जो हमारे जीवन के लिए है मेरी ये चाह है कि मैं बिना सहरे और सामाने जिंदगी और पूरी जिंदगी जीऊं, यही मेरा सपना है मैं वाकई सारी समस्याओं को बाहर रख कर जीना चाहता हूँ और भरपूर्ता से मैं ये करने जा रहा हूँ हाँ, ये मेरा मुख्य उद्देश है, इसलिए मेरा मतलब है मैं नई चुनावती से प्यार करता हूँ हाँ, आप जानते हैं, मेरा मतलब है ये भी एक चुनावती थी कि मैं अपना काम करूँ जैसे कि अब मैं अपने दातों को खुद साफ करता हूँ और ऐसे बहुत से काम तो मुझे बढ़ा आनन्दाता है इन सब बातों में और कभी-कभी मैं नाराज हो जाता हूँ रुकावटों को दूर करने के लिए हमें पहले देखना है कि हम कहा हैं और रुकावटे क्या हैं हाँ, मेरे जीवन में ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो बदल नहीं सकती और रुकावटे मेरे जीवन में हैं उन में से कुछ तु मेरे नियंतरण में है और कुछ नहीं सभाविक है क्योंकि मेरे जन्म से मेरे हाथ पैर नहीं है और यही बड़ी रुकावट है इस रुकावट से उभरने के लिए आपको जानना है कि आप कहा है और अपने आपको देखना है उस रुकावट से उभर कर त पर जब हम गिर जाते हैं परमिश्वर आता है और हमें फिर से उठाने के लिए सामर देता है। आलेलुया, आमें। आमें, आलेलुया, आमें। तेरे लिए हम आए हैं तेरे लिए ये जगा हैं। तेरे लिए ये जमी हैं। तेरे लिए आसमा हैं। तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए हम आए हैं। तेरे लिए ये सुपा हैं। तेरे लिए रोशनी हैं। तेरे लिए ये समा हैं। तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए। आले, आलेलूया, आलेलूया, आमें। आले, आलेलूया, आलेलूया, आमें। इस सुबह आप लोगों के साथ होना एक सवभाग्य है। आज सुबह हम आनंद मनाएंगे। और मैं विश्वास करता हूं कि आज परमेश्वर तुम्हारे दिल को भी छूलेगा। मुझे आकश्र का केंदर बनना पसंद है। इसलिए मैं आज के शुरवाद तुम्हारी कलीसिया में टेनिस बॉल फेकने के दौरा करूँगा। मुझे टेनिस बॉल और फुटबॉल खेलने में बड़ा माननद आता है। रेडी कैच कैच ओ मेरी होर वापस मत पेगना क्योंकि मैं पकड़ नहीं सकता हूँ। ठीक है हम शुरू करते हैं। प्यारा है अच्छा कैच अच्छा कैच। हाँ मेरा जन बिना हाथ पैर के हुआ। और मेरे माता पिता सारी उम्र समर्पित मसीही थे। और फिर मैं आया ये जैसे की उनके विश्वास की परिक्षा थी। देखो जब तक मेरा जन्म नहीं हुआ था। तब तक मेरे पिता को ये मालूम नहीं था कि मैं बिना हाथ पैर के जन में लूँगा और ये अजीब था क्योंकि इसका कोई वैग्यानी कारण नहीं था कि ये क्यों हुआ पर सबसे बड़ा प्रश्ण ये है कि यदि प्रभु मेरे माता पिता से प्यार करते तो उनके साथ इतना बुरा क्यों होने दिया क्यों और आप जानते हैं याकुब एक दो कहता है कि मेरे भाईयो जब तुम नाना प्रकार की परिक्षाओं में पड़ो तो इसको पूरे आनंद की बात समझो ठीक है जब मैं पैदा हुआ मेरे माता पिता के आखरी दो शब्द थे प्रभु की इस्तिती हो आपको पता है कि माँ अपने पहले बच्चे को व्याकुल होकर कैसे उठाती है ठीक है जब मुझे मेरी माँ के पास रखा गया तब सोचो उसने क्या कहा इसे दूड ले जाओ ये बहुत ही दुखत घटना थी क्या पूरा आनंद आज मैं आपसे बाटना चाहूंगा परमेश्वर के सारे वादे और वे कारण जो मैं यहां आपके सामने ख़ड़ा हूँ और परमेश्वर का आनंद मुझ में है अगर आपके पास बाइबिल है तो इरमया का उन्तिसवा अध्याय खोले इसके पहले कि हम वचन में जाएं जैसे मैं बड़ा हो रहा था मैं चाहता हूँ कि आप समझें मैं कैसी जिन्दगी जी रहा था और ये सिर्फ मेरे माता पिता के लिए एक कठिन नहीं बलकि मेरे लिए भी कठिन था मुझे 2400 गंटे देख भाल की जरूरत थी मेरा मुह आप जानते हैं उस आइसक्रीम के अंदर आप जानते हैं मैं पूरा गंदा हो जाता था इसी वजह से मुझे हमेशा किसी की जरूरत रहती थी इससे मुझे बहुत बुरा लगता है आप जानते हैं जब कोई मुझे टॉयलेट ले जाता था सोचो आपके माता पिता आपको ट्वालेट ले जाते हैं जब आप 11-12 साल के हैं और ये थोड़ी शर्मनाक परिस्थिती थी क्यों है ना मगर मेरे पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं था पर मुझे इन सब की जरूरत थी मुझे लगा कि मैं मेरे खुद के माता पिता पर बोज हूँ मैंने मा से कहा कि आप लोगों के चले जाने के बाद मेरी देखभाल कौन करेगा देखो मुझे कोई भविश्या आशा नहीं दिखाई देती मुझे में ऐसा विश्वास नहीं था कि कोई भी लड़की मुझे पसंद करके मुझे से शादी करेगी हरकिस नहीं मैं आपको बता दूँ मैं अभी भी कुमारा हूँ मगर वाकई हम पढ़ते हैं पढ़ते हैं यर्माया यर्माया उन्तिस ग्यारा कहता है क्योंकि यहोवा की यह वाणी है कि जो कलपनाय मैं तुम्हारे विशे में करता हूँ उन्हें मैं जानता हूँ वेहानी की नहीं वरन कुशल की है और अंत में तुम्हारी आशा पूरी करूँगा अब ये अच्छी वाचा है पर हम ऐसे क्यों नहीं है हमेशा क्योंकि हमारी आशा और भविश्य जो अब हो रहा है उस पर निर्भर है मैं जानता हूँ कि आपके इतर की बोतल खत्म हो जाती है ना खून तूट जाते हैं आप जानते हैं छोटी छोटी बातें आप निराश हो जाते हैं मागर बड़ी बातों में भी क्या हसने वाली बात नहीं है जैसे कि आप मदद मांग रहे हो और वो तुम्हे उत्तर नहीं देगा ठीक है मैं आप से ये वचन कुछ छणों में बाटना चाहूँगा पर क्योंकि मैं वाकई ध्यान चाहता हूँ मैं कुछ और दिखावा करना चाहता हूँ ठीक है स्कूल में मैंने अपने पैर से लिखना सीखा ये एक सामान निपन है जो प्लास्टिक होलडर में मेरे पैर में है लिखना अच्छा लगता है चितर बनाना अच्छा लगता है मैंने कम्प्यूटर में टाइप करना भी सीखा एड़ी अंगूठे से करीब 43 शब्द एक मिनट में अच्छा है ये एक पीचीदा बात है ठीक है मुझे मेरे मित्र को फोन करना है थांक यू थांक यू गूड मॉनिंग आपकी चेतामनी के लिए ये शायद पहली बार में नहीं होगा मागर क्या होगा जब हम असफल होंगे फिर से शुरू करते हैं क्या होता है जब हम असफल होते हैं कोशिश करो बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है चलो शुरू करें ध्यान दें, देखिए, हेई, ये अच्छा था, जैसा कि आपने पहले देखा मेरी विल्चेयर, मेरी मरसडीज, मेरी मरसडीज, आप गोल-गोल घूमना, आगे पीछे जाना, वाकई बहुत मज़ा आता है, अच्छा है, अच्छा है, खेर ठीक है, वापस कहानी पर आता दिखावा बहुत हुआ, टेक है, ये कठिन था, कभी-कभी ये बहुत कठिन था, और ऐसी अंगिनिस चीजों की सूची में जो नहीं कर सकता था, जो मेरे पास नहीं था, और मैं सोचता था कि मैं ही क्यूँ, जैसे कि मैं बाहर जाता था, और लोगों की और देखकर मैं कुछ नहीं देख पाया लेकिन वो सब बातों में से जो मैं नहीं कर सकता था आप जानते हो सबसे दुखत ख्याल क्या था जब मैं समंदर के किनारे जोडों के हाथों में हाथ डाले देखता था जानते हो मैं क्या सोचता था मैं ये सोचता था कि मैं अपनी पत्नी का हाथ कभी नहीं पकड़ पाऊंगा मैं कभी भी अपने बच्चों को अपनी बाहों में नहीं ले सकूंगा आप जानते हैं मैं उन्हें रोने पर चुब भी नहीं करा सकूंगा मैं ये नहीं कर सकता वो नहीं कर सकता मैं मेरी पत्नी को कार में नहीं बैठा सकता आप जानते हैं मेरी बाजू में और हम समंदर के किनारे जाएं और लहरों से खेलें और मैं उसके बालों में रेट डालू मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता ये छोटी बात है मगर मेरे लिए महत्पूर्ण है और ये कठिल था अब मसीही परिवार में बड़ा होना संडे स्कूल में सीखना कि ये शुतिम से प्रेम करता है पर मैं एक वचन पर थम गया जो कहता है कि परमेश्वर ने तुम्हें उसके स्वरूप में बनाया है सही है हाँ मगर मैं उल्जन में था क्योंकि परमेश्वर ने उसके स्वरूप में मुझे बनाया था और वो मुझे प्यार करता है अगर मेरे जन्म पर उसका पूरा नियंत्रण है मुझे पता चला क्यों उसने मुझे ऐसा बनाया और मैं घुसा हो गया मैंने कहा पर्मेश्वर स्वावित करके तू सच्चा है और तूने मुझे बनाया और तू मुझे प्रेम करता है क्यों मैं ही क्यों पर्मेश्वर ने मुझे उत्तर नहीं दिया सालो साल आप उपते नहीं जब ईश्वर तुम्हें जवाब नहीं देता आए हम उस वचन को फिर देखें क्या होता है जब आप कुछ मांगते हो और नहीं पाते और आप कुछ खोचते हो और नहीं मिलता यर्मया 29 अध्याय 12 वचन कि तब उस समय तुम मुझे को पुकारोगे और आकर मुझे से प्रार्थना करोगे अपने पूरे हर्थे से जब तुम मुझे पुकारोगे और ढूडोगे जब तुम पुकारोगे और ढूडोगे तब मैं तुम्हारी सुनूँगा यही प्रभू की वाणी है अब वो मुझे सुनना क्यों नहीं चाह रहा था ऐसा है जिन्दगी के उतार चढ़ाओ उतार चाहओ और उस उतार के समय में आप सच में जानते हैं कि तुम्हें परमेशर की जरूरत है और एक कारण है कि उसने आपको अब तक जवाब क्यों नहीं दिया आज सुबह आपको मैं बता दूँ कि खिस्मत मौका या सयोग ऐसा कुछ नहीं होता कि आज इस सुबह आप यहां हो और आपके संघर्ष परिशानी और चिंताएं जो आज हैं ये परमेशर से हैं मानो या ना मानो क्यों वो हमें संघर्ष में ले जाता है और हमें परिशानियों में डालता है ताकि हम मजबूत हो सकें और हम उसके करीब आएं और उसमें बढ़ें सभी बातों में उसका मकसद है रोमियो में प्रेरित पॉलुस कहता है जो महिमा उसने हमारे सामने प्रगट की है उसके सामने ये परेशानिया कुछ भी नहीं है रोमियो आठ अठाइस कहता है कि हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर में प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बाते मिलकल भराई यूदपन करती हैं क्या आप इसका आर्थ जानते हैं कि परमेश्वर आपसे ऐसा कुछ भी नहीं होने देगा सिवाई कि उसका भला मकसद हो फिर आप मुझे देखकर कहेंगे इसमें से भलाई की कौन सी बात आ सकती है ओ, सोचो, सोचो, मैं इसे अपने दो हाथों से पकड़े रखता हूँ, मेरा मतलब, हाँ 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 वाकई, हम इस पर थोड़ी देर के बात जाएंगे मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि क्यू परमेश्वर ने आपकी प्राथनाओं का अब तक उत्तर नहीं दिया उसने अब तक आपको इन सारी परेशानियों से नहीं छुड़ाया क्योंकि वो हमारे हर्दे को मजबूत कर रहा है और उसे तयार कर रहा है और उसे सिखा रहा है उस पर भरोसा करो, नीति वचन तीन पांच कहता है कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, पूरे मन से यहुआ पर भरोसा रखना उसको याद करके सब काम करना, तब वो तेरे लिए सिधा मार निकालेगा परमेश्वर पर भरोसा रखो पर देखो मैं तुम से यहां ये सब कह सकता हूँ और अगले हपते तू मुदास हो जाओगे अरे, मेरी कार खराब हो गई देखो मैं ये नहीं चाहता कि आप घर जाओ और मेरे बारे में सोचो कि मैं सिध्ध मसीह हूँ क्योंकि मैं अच्छा मसीही नहीं जो कुछ आप मुझ में देख रहे हैं जो कुछ मुझ में अच्छा है वो कुछ नहीं बकवास मेरे अंदर कुछ अच्छा नहीं पर ये जो चुनावती आप मुझ में देख रहे हो जो मुझ में है वो इसलिए कि परमेश्वर मेरी प्रार्थना सुन ले और शैतान जैसे मेरे पास आता था और कहता था कि नीग मुझे लगता है कि तुम्हे पहले ये करना चाहिए वो करना चाहिए और शायद जब तुम बहतर बनो तब इश्वर तुमारी प्रार्थना सुनेगा मुझे लगा शायद मैं धीरे से प्रार्थना करूं और बार बार दोरा हूं जो शायद परमेश्वर को सुनेगा जरा वाइबल खोलो चिंता मत करो कुछ नहीं कुछ नहीं पर यह कहता है तुम परमेश्वर को कप पाओगे जब तुम उसे खोचते हो अपने पूरे हरदे से वो आपको मिल जाएगा प्रभू घोशित करता है कि तुम उसे पाओगे बस उसकी खोच करते रहो वो आपकी सारी बातों को जानता है तुमारी भावनाओं से पहले वो तुमारी प्रार्थना को जानता है वो तकलीफें जिससे आप गुजर रहे हो उसे पता है वो आपके दिल की इच्छाओं को जानता है और यही वो जीवित बलिदान है जो हमें देना है इसका मतलब क्या है? जब तक मैं मेरी च्छाओं को, परिशानियों को, चिंताओं को, निराशाओं को अपनी नाराजगी को या अपने मकसद को और अपने सपनों को, खाहिशों को, इच्छाओं को डाल ना दू येशु मसीख के चड़ों में पर मैं अब भी उल्जन में था क्यों कि यदि परमेश्वर इतना अच्छा है और सिद्ध है मेरे लिए उजना है तब उन्होंने मुझे ऐसा क्यों बनाया? वो मेरे साथ क्या कर सकता है? आप भी शायद ऐसा सोचते होंगे मैं वो सब भी बताऊंगा मगर जब मैं पंदरा साल का हुआ मेरे साथ ऐसा ही हुआ हम यहुन्ना की किताब दौवा ध्याय बाबिल क्लास में देख रहे थे और वहाँ पर येशु चेलों के साथ एक जन्म से अंधे व्यक्ति के पास जाते हैं चेलों ने येशु से पूछा की ये आद्मी जन्म से अंधा क्यों है? आप जानते हैं येशु ने क्या कहा? ताकि परमेश्वर का कार इसके द्वारा प्रगट हो जाए अब पंद्रा साल की उम्र में मैं ये समझ नहीं पाया हम पढ़ते हैं, देखिये क्या होता है येशु ने मिट्टी में धूका, उसे साना, अंधे व्यक्ति की आँखो पर लगाया आँखो को अभिशेकित किया, उसे नदी में धोने को कहा और देखो क्या हुआ, वो आदमी फिर से देखने लगा प्रभू की इस्तूति हो अब यहाँ पर भीड की प्रतिक्रिया नहीं, सिर्फ फरीसियों की प्रतिक्रिया के बारे में बताया है और मैं आप से कहता हूँ, और सव प्रतिशत विश्वास से कहता हूँ हम हमेशे के लिए बदल जाएंगे, है ना तो मेरे पास ये अजीव योजना थी कि मैं दौल कर जाओं और परमेशर से पूछू कि ये योजना कैसी है मैंने कहा, मुझे हाथ और पैर दे दो मैं टीवी पर जाओंगा और ओपरा विनप्री शो में भी जाओंगा मतलब कि मैं कुछ भी करूँगा, आपके लिए मैं अपना स्कूल छोलू जो सुनने में अच्छा लगता है स्योकाई करने के लिए जाना, दुनिया के छोर तक जाना बस आपके लिए जाना उसने उत्तर नहीं दिया मैंने कहा प्रभू ये तो अच्छा विचार है मैंने सोचा ये जरूर आपकी इच्छा होनी चाहिए कुछ नहीं अगर इस कहानी को छोटा करूँ तो तो ऐसा हुआ कि परमेश्वर ने मुझसे कहा नी तुझे सच में हाथ और पैर क्यों चाहिए मैंने कहा प्रभू आप पागल हो गए हो अब जब मैं कहता हूँ कि प्रभू मुझसे बात करते हैं इसका मतलब सुनाई देने वाली आवाज नहीं जब महसूस करेंगे कि प्रभू आपसे बात कर रहा है तो आप जान जाते हैं कि वाकई प्रभू से ही है प्रभू से ही है और अगर आप नहीं जान पाते तो प्रभू आपको अनुग्रे दे कि आप जान पाएं और इसके लिए आपको प्रभू से मांगते रहना है उसने पूछा कि क्यों तुम्हें हाथ पैर चाहिए मैंने कहा प्रभू मैं पागल हो जाओंगा अगर मेरे हाथ पैर होंगे मेरी सारे सपने सच हो जाएगे मुझे अपनी पत्नी से प्यार जताने में कोई मुश्किल नहीं होगी सच में मुश्किल नहीं लेकिन प्रभू सच में मुझे एक जीवित गवाही बनना है आपके सामर्थ, अनुग्रह और प्रेम की, मुझे दुनिया के छोर तक जाना है तो जब तुम मुझे हाथ पैर दोगे तो मैं सब को सावित कर सकूँगा कि तुम सच्चे हो, और मैं सारे संसार से कहूँगा कि त वो हमें सिखाना चाहता है, वही भरोसा हमारे हर्दे में होना चाहिए, लोग मुझे से पूछते हैं कि निक तुम्हें ताकत कहां से मिलती है, प्रभू का आनंद ही मेरी ताकत है, आप जानते हो इसका क्या आर्थ है, खुशी और आनंद में क्या फर्क है, खुशी का जब आपके जीवन में सब कुश अच्छा हो रहा हो, आनंद, आनंद, परमेश्वर का आनंद ये जानना है कि चाहे कुश भी हो जाए, परमेश्वर आपके साथ है, और आपको कभी नहीं त्यागेगा, वो तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा, तुम्हारे जीवन में कठि होने तक संभालेगा और वो आशा जो मसी में हमें है उसी कारण मैं मुस्कुरा कर आप से कह सकता हूं कि परमेश्वर मुझसे भ्रेम करता है और आप से भी आप जानना चाहते हो महिमा जो में प्रकट हुई है मैं ये अंत में बताने वाला था लेकिन ये इतना अच्छा है कि मैं तुम्हें अभी बताऊंगा मैं पिछले दो साल में तीन बार अमेरिका जा चुका हूं ठीक है और मैंने अकाउंटिंग और फानेंशिल प्लैनिंग में डबल डिग्री प्राप्त की ह मैं कहीं काम नहीं करूंगा क्योंकि मैं विश्वास करता हूं कि मैं बहुत लोग प्रिये बनूँगा एक अंतर राश्ट्री पोत्साहन वक्ता ओ धन्यवाद प्रभकी इस्तूति हो मैं स्कूलों में जा रहा हूं पिछले साल और इस साल करीब 40 स्कूलों में बात की है या ये शुरुवात है मैं जोटी उम्र में ही आर्थी ग्रोप से स्वतंत्र होना चाहता हूं इसलिए मैंने पिछले साल एक नया घर खरीदा और परमेशर ने मुझे एक बड़े निवेश में आशिशित किया प्रभू की इस्तूति हो और अब मैं दूसरा घर लेने वाला हू और मुझे रियल स्टेट में दिल्चस्पी दरसल रियल स्टेट में नहीं पर स्टाक मार्केट में आफशन ट्रेडिंग में मैं और क्या कर रहा हूं आप्रा विन्फरी शो में जा रहा हूं प्रभू की इस्तूति हो ये अलग बात है कि वो इसके बारे में अब तक नहीं जानती सोचता हूँ एक हपते पहले उसे बता दूँगा पर ये जरूर होगा पर क्या जानते हो वो अद्भूदाशा जो मसी येशु में है आप जानते हो कि आप किसी चीज के लिए प्रार्थना कर रहे हो और वो शायद पूरी नहों पर ये अच्छी बात है कि अगर आप किसी चीज़ के लिए प्रार्थना करो वो पूरी होगी अगर परमेश्वर की इच्छा है उसके समय में ये जान लो परमेश्वर की इच्छा और उसका समय नहीं है तो उसके पास आपके लिए कुछ बहतर है मैं आपको एक उदारण देता हूँ मुझे अन्यक लड़कियां अच्छी लगी हर साल नई लड़की ये पागल पन है लगता है कि यहां भी मुझे कुछ लड़कियों से प्रेम है शायद और मैं सोचता हूँ मैं उससे शादी करूँ वो बहुत खुबसूरत दिखती है और मैं जानता हूँ कि मेरी पत्नी बहुत खुबसूरत होगी बहुत खुबसूरत और उसमें मसी के लिए एक अद्बुद जोश होगा और जो जरूर सिद्ध होगा पर मैं रुक नहीं सकता हसने की बात ये है कि कुछ समय तक एक लड़की मुझे अच्छी लगती है और फिर दूसरी और मैं सोचता हूँ कि ये क्या हो रहा है और मैं परमेशवर से प्रार्थना करता हूँ कि परमेशवर तेरे समय में तू पत्नी दे पर मैं इंतजार नहीं कर सकता पर क्या आप जानते हैं वो अद्बुद बात कि प्रेम में पढ़ना कैसा होता है और हम जो देख सकते हैं वो सिर्फ अच्छी बाते होती हैं जब तक शादी नहीं होती सही है पर मैं सिर्फ अच्छी बाते देखता हूँ जिस से जो अद्बुद प्रगटी करण मुझे मिला कि आज तक जितनी भी लड़किया मुझे अच्छी लगी हैं वो सिर्फ आने वाले कल की झलक हैं कई प्रकार से है ठीक है भरोसा करो परमेश्वर पर हमें क्या हो जाता है ये मानो सभाव है हर सुबह ऐसा नहीं होता मैं उटकर कहूँ कि प्रभु की स्तुत्य हो क्या सुन्दर सुबह है मैं ऐसा नहीं हूँ मैं भी आपके समान जीवन जीता हूँ जिन परिक्षाओं में आप पढ़ते हो मैं भी उसमें पढ़ता हूँ मैं हर रोज परमेश्वर को अपसन्न करता हूँ जैसे आप करते हो ये प्रभु येश्व का हम परानुक्र है जो हमारे पापों के लिए मरा जिससे हम बचाए गए हैं ऐसी कोई भी चीज नहीं जो हमें परमेश्वर के प्रेम और उसकी दी गई सेवकाई से अलग करे क्या आप जानते हैं कि मसी ही होने के नाते हमें हम आज का सपना देखने वाले होने चाहिए क्यों क्यों फिलिपियो अध्यायचार वचन तेरा येश्व के द्वारा मैं साब कुछ कर सकता हूँ जो मुझे सामर्थ देता है साब कुछ कोई भी कारे पूरा करने के लिए कोई भी कारे मेरा आप से प्रश्ण ये है कि आपका सपना कितना बड़ा है आपका सपना कितना बड़ा है अगले सपता आपकी सेवकाई कितनी बड़ी होगी कितनी बड़ी 10 साल बाद 20 साल बाद जब हम सेवकाई की शुरुवात करते हैं हम दो बाते गलत करते हैं सबसे पहले अगर मैं कहता हूँ कि मेरा सपना और लक्ष एक वक्ता बनना है अब हम देखना है कि मैं किस प्रकार का वक्ता हूँ अगर मैं दस हजार लोगों के सामने घबरा जाता हूँ या मैं प्रतवी के दूसरे छोड तक यात्रा करता हूँ सही सोचे तो ठीक है अगर मैंने अच्छी तरह समझाया तो आप समझते हो यही हम करते हैं देखने के लिए हम कितनी दूर जा सकते हैं हमारे खाबिलियत कितनी है हम क्या कर सकते हैं नए आपकी सहुकाई में अगर आपको समर्थ देखना है तो आज से अपनी खाबिलियत पर ध्यान ना दें पर आपकी उपस्तिती पर ध्यान दें जब आप परमेश्वर के कारे के लिए अपने आपको उपस्तित रखते हो कि वो आपके दौरा अलग अलग से वकाई से दौने कोने कोने तक पहुँचे तो सोचो क्या होगा सोचो क्या हो सकता है मैं आपको कुछ बहतरीन बाते बताऊंगा जो होंगी क्योंकि वो मेरे साथ हो रही है और ये सिर्फ शुरुआत है और दूसरी बात जो हम सेवकाई में गलत करते हैं वो यह है वो यह है कि मैं सेवकाई करने वालों को काफी उचे इस तर पर देखता था क्योंकि वो दुनिया के कोने कोने तक जाते थे जहां बीमारियां और गंदगी होती हैं फिर भी वे कारे करते हैं और वे इसके दोरा प्रभू की महिमा करते हैं तो मेरी सूची ये है, मेरी सूची में सबसे उपर सेवकाई करने वाले हैं फिर प्रचारक और फिर संडे स्कूल टीचर फिर आप जानते हो दादी और बच्चे सभी करम में देखो वो गलत है परन्द अंजाने में हम गलती कर बैठते हैं ये कितना गलत है अगर परमेश्वर ने तुम्हे सेवकाई में कुछ करने बुलाया है तो आप अपने पूंड हर्दे से सेवा करो परमेश्वर आपको आशीष देगा आपकी सेवकाई को मूल ले देगा और इ कुछ प्रार्थना योद्धा मा जैसा प्रेम देना दूसरे बच्चो को यही नैसर्गिक सेवकाई है इसके लिए प्रभु की इस्तुति हो सही मार्ग में आने के लिए परमेशर हमारी मदद करता है हमें हमारी सेवकाई में रहने की याद दिलाता है जब आप निराशा में सोचते हैं कि अब क्या होगा प्रभू आप कहा हो कभी कभी आप समझते हैं कि आप परमेशर से कितने दूर हो गए हैं कभी महसूस होता है कि आप परमेश्वर के मन में आखरी वेक्ती हो क्योंकि मेरे साथ जो हुआ था इसलिए मेरे सामने ये चुनाउती आई कि मैं कुछ गलत कर बैटता था और आखिर में जाकर क्षमा मांगता था मुझे बहुत अच्छा लगता था और मैं संत याकुब बन मैं जानता था कि मुझे एक शमा मिल चुकी है मुझे ये भरोसा था और दूसरे दिन सोचो नीक वही कारे फिर करता था शैतान मुझसे कहता था क्या तुम परमेश्वर के संबंद के बारे में गंभीर हो क्या प्रभू तुमारे जीवन का प्रेम है परमेश्वर तुमसे ये नहीं सुनना चाहता, तुम उसे पहले ही नाखुश करके गाली दे चुके हो, वो जूट है, जब तक हम धर्म के भूखे प्यासे रहेंगे, कोई भी परमेश्वर और हमारे संबंद को नहीं तोड सकता, क्यों वो ऐसी इस्तिती बना कर हमें चुनावती देता है, क्यों व हम याद रखें, कि हम उसके बेना कुछ नहीं है, और दूसरी बात कि हम दूसरों की मदद करें और उन्हें प्रोथ साहित करें, यही कारण है, यह हमारी अच्छाई के लिए है, यह महिमा है, यही महिमा है, आप जानते हो, अगभुद, मेरा सपना, मैं मैं यहां खड़ा ह कर ये कह सकता हूँ कि बड़ा सपना देखो पर कितना बड़ा सपना देखेंगे हमारा परमेशर कितना बड़ा है कभी कभी हम परमेशर को छोटे बकसे में डाल देते हैं हमारा परमेशर कितना बड़ा है आप जानते हो कि हम परमेशर को बकसे में डाल देते हैं और कहते हैं और ये छोटी है, हम प्रभू को बकसे में डाल देते हैं। आप जानते हो कि हमेशा वो अपना सर बाहर निकाल कर कहेगा कि मैं यहां हूँ। वो खुद बकसे के बाहर कभी नहीं आएगा। आपको उसे उस बकसे से बाहर निकालना है। मैं प्रारतना करता हूँ कि जैसे मैं मेरे परमेश्वर को बड़ा देखता हूँ, वैसा आप भी देखो, क्योंकि वो बड़ा है। मैंने स्कूल में बच्चों से पूछा, कि तुम्हें ब्लैंक चेक की अध्भूत बात पता है। हलो, तुम जितनी चाहे उतनी रकम लिख सकते हो, तो बच्चों से पूछा, कि तुम्हें कितना पैसा चाहिए। हो, मैं दस लाग डॉलर लूँगा, ओके, ज्यादा, क्या, ओके, कहता है पांसो पचास डॉलर, सॉरी, पांसो पच्पन करोड डॉलर, मैंने का नहीं, और, आखिर में किसी ने कहा, अंगिनित, अप जानते हो अंगिनित क्या है, लड़कियां तुम तयार हो, शॉपिंग क करोड डॉलर, हर एक, शान में, मैं जानता हूँ, वाँ, आप इन सब पैसो का क्या करोगे, आप दस बार हाट अटैक से मर जाओगे, पर आप क्या करोगे, आपको जो कुछ भी चाहिए, आप जाकर खरीद कर लाओगे, दस अजार मां सडीज, बड़े-बड़े महल, जो च होगे कि नीक सभी लक्षे और सबने आखिर में इन पैसो से पूरे हो जाएंगे, सही है, ओके, कहने के लिए सभी जो यहां पर बैठे हैं, उनको एक हजार करोड डालर हर खशण में नहीं मिलेगा, पर आपको मिलते भी हैं, तो क्रपा करके मुझे फोन लगाईएगा, मैं परमेश्वर हर रोज हमें एक ब्लैंक चेक देता है, और सोचिए आप इससे क्या कर सकते हैं, आप अपने सभी लक्षे और सपने जो आपको पाने हैं, वो जरूर पूरे कर सकते हैं, उसके समय में और अगर उसकी इच्छा नहीं है, तो आपके लिए कुछ बेहतर है, इसक परिवार होने का और भविष होने का परन्त मेरे जीवन को देखते हुए, मेरी पत्नी पाने के लिए जो प्रार्थना है, वो मेरे जीवन की सबसे बड़िया विलाशा ये है कि मैं हर रोज परमेश्वर के लिए जीवित बलिदान बनूं, और आप जानते हो हम मनुष्य है और हम हारते हैं, पर सिर्फ उसके साथ चलते रहें, फिर मेरे जीवन की दूसरी बड़िया विलाशा पत्नी, पत्नी पाना नहीं है, मेरी पत्नी से मिलना है और जानना है कि यही वो है, और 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 शान्ती और आनंदित जीवन हमें मिले, जिससे हम जीवन में खुश रह सक वैलन्टाइन्स डे, वैलन्टाइन्स डे, चौदा फरवरी हर साल पिछले साथ या आठ सालों से मैं निराश था, क्योंकि सभी सुन्दर लड़कियों के पास ट्रेक भर करके गुलाब होते थे, और सभी खुबसुरत लड़के, लंबे और इस पूर्ती से भरे, बड़े एक भी नहीं मिला, आपको धक्का लगा होगा, क्योंकि मैं बहुत सुन्दर हूँ, मुझे कभी भी एक गुलाब नहीं मिला, और एक दिन मैंने परमेशर से प्राटना की, क्या तुम मुझे एक गुलाब दोगे, क्या तुम ऐसा कर सकते हो कि सबसे पहला वालेंटाइन मुझे मेरे सबसे पहले प्रेम से मिले, अब तक मुझे गुलाब नहीं मिला, पर मैं विश्वास करता हूँ कि ये जरूर होगा, लेकिन शायद ही मुझे मेरा सच्चा प्रेम पहले ही मिल चुका है। देने के लिए, यही है मसीğ के साथ हमारी रोज की यात्रह, आप जानते हो, वियस्थ होने का अर्थ है, उसका अर्थ है शैतान के बोज तल에 रहना, मैं परमेश्वार के लिए वियस्थ हूँ, आप शैतान के बोज तले हो, ये अच्छा है, ये मेरा खुद का विचार नही और उसके सुन्दर मुस्कुराहट को देखें, दाहिना हाथ आपकी ओर बढ़ाता है, और उसके कोमल उंगलियों में वो गुलाब पकड़े हैं, और वो आपसे कहता है, क्या तुम मेरा पहला प्रेम बनना चाहोगे, कठनाई में क्या तुम मुझ पर भरोसा रखोगे, जब तुम अकेला महसूस करते हो, परमेशवर चाहते हैं कि आप अपना वैलन्टाइन डे उसके साथ मनाए, वो प्रतेक दिन आपके साथ बिताना चाहता है, परमेशवर के साथ थोड़ा समय विताओ क्योंकि वो आपको बहुत चाहता है, वो आपसे बेहत प्यार करता है, इसी मुंबा में 10 चैलेंज टीम को पिछले साल बताया अद्भुद अद्भुद प्रभु की इस्तूती हो आत्माओं कुछ हुआ और मैंने अपनी बात खत्म की और तब एक पुरुष बुद्ध अद्भुद पुरुष मेरे पास आया और कहा नीक मेरे पास कुछ विचार है जो कहा शरीर में हाथ पाओं का ना होना बोज है कई बार कई बार आपका कुछ उठाना बहुत भारी है जब ये होता है याद रखें आपकी सेवकाई और प्रभु येशु के कुछ को देखिए और उसका दाया हाथ अब कुछ पर है निक आपके पास दाया हाथ नहीं है जो जिसे कुरूस पर ठोके गए हैं, वो खीले से ठोके गए हैं, तुम्हारे पास पाउं नहीं हैं जिसे कीले से ठोका जाए। प्रभू ने जिस रूप में आपको बनाया है, यह निर्धारित नहीं करता कि आप कुरूस पर चड़ सकें। क्योंकि येशू आपके लिए कुरूस पर चड़े, आप येशू के एक सीमित अंग हो, जो बाहर जाकर प्रभू का सू समाचार फैलाएगा, जैसा किसी ने सपने में भी नहीं सोचा। कितनी अद्भूत से उकाई है, आपकी से उकाई भी इतनी ही महत्त पूर्ण है, मैं दुनिया के करोडों लोगों से बात कर रहा हूँ, लेकिन जरा सोचे, वो एक आत्मा जिसके हर्दे में आपने बीच बोया है, वो उतना ही अद्भूत है। उनके हर्दे में एक बीच बोते हैं और उसमें संपूर्ण बदलाओ चाहते हैं, नहीं कई बार परमेशर चाहते हैं, हम सिर बीच बोया हैं, वो पल देगा। हमको परिणाम देखने की जरुरत नहीं है, परिणाम सौर्ग में हैं, उसने पहले ही आशिश दिया है। अपने जीवन को आदा भरा हुआ देखें, ना की आदा खाली। पहले देखिए कि परमेशर ने आपको किस चीज से आशिशित किया और उसे उसके राज्य में इस्तिमाल करें। आप अपनी खाबिलियत पर भरोसा ना करें, प्रभू अच्छा करेगा, भरोसा रखें। तो आज मैं आपको उत्साहित करता हूँ, परमेशर के वचनों से। आज क्यों हम मुस्कुरा सकते हैं, आज हमारे पास आशा क्यों है। इस भवन से हम शान्ती क्यों लेके जा सकते हैं, क्यों कि परमेशर यहां है और आप में जीवित है, वही आत्मा जो प्रेरित पॉलस में थी, वही आत्मा आप में है। विश्वास करो। चलो परमेशर के साथ चलो। मैं एक बार फिर बताना चाहता हूँ, ऐसी कोई चीज़ नहीं, जैसे खिसमत, मौका और सायोग जो कि आप आज यहां हैं, कि आप यहां प्रत्वी पर हैं, और आप मुश्किलों से गुजर रहे हैं, परमेशर के पास आपके जीवन के लिए अच्छी योजना है, अच्छ समर्पित करोगे, अगर आपने आज तक अपना जीवन मसी को नहीं दिया, या आप तक, तो अभी भी परमेशर आपको बुला रहे हैं, वो आपको एक लंबे समय से बुला रहे हैं, मैं आपको कहना चाहता हूँ, कि ऐसा कुछ नहीं, जो आपको परमेशर के करीब आने से आज, ये महतवोर्ण नहीं कि आपका परमेशर के साथ कैसा रिष्टा है, वो आपको चाहता है, वो आपको बहुत चाहता है, और वो ये जानता है, कि दिल से आपको उसकी जरूरत है, जब आप तूट जाते हैं, तो येशु का वलिदान याद करो जो उसने हमारे लिए कि ये सिर्फ एक जलग है, जिससे वो गुजरा, नहीं, हम उसके बगएर हमारे जीवन में कुछ नहीं, अगर मेरे जीवन में परमेशर नहीं होते, और मैं येशु से नहीं मिलता, मेरे जीवन में, तो मैं आज यहां नहोता, इस बात का मैं आपको पूर्ण आश्वासन दिल आता हूँ, अपने पूर्ण हरदै से, मैं अपना जीवन पहले ही समाथ कर चुका होता, किस चीज से संघर्ष कर रहे हो, और किसके इंतशार में हो, क्या आप परमेशर के प्रगटी करन का इंतशार कर रहे हो, और कितना चाहते हो, कि परमेशर अपने आपको प्रकट करे, उसने अपने एकलोते पुत्र को भेजा और हम कितना मांग सकते हैं इससे बड़ा कोई उपहार नहीं कि पवित्र आत्मा आप में बसना चाहती है। अगर आपको प्रार्थना की जरूरत है तो खड़े हो जाएं अगर आप अपना जीवन येशु को देना चाहते हैं आज तो फिर आगे आईए और येशु आपके हर्दे को छू रहा है।